हेलो फ्रेंड्स, आपके मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू के पकौड़े, एकदम फूला फूला, एकदम क्रिस्पी और बिना बेकिंग पाउडर बिना सोडा के। और ये बनाने में बहुत आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए शुरू करते हैं बनाना। आलू के पकौड़ा बनाने के लिए देखिए मैंने 2 आलू लिया है और एक कच्चा आलू है। और चलिए आलू का छिलका उतार लेते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने आलू का छिलका उतार लिया है और इसे हम वॉश कर लेंगे। और यहाँ पर चलिए हम कट कर लेते हैं आलू को। और ये बड़े बड़े आलू लेंगे तो अच्छा ये बड़ी बड़ी पीसेस कट होगा और ये पकौड़ी बनाते समय में पूरी के जैसे पकौड़ी लगेगा। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने काटा है, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा मोटा है। और यहाँ पर मैंने सारे आलू को कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने लिया है बाउल। बाउल के अंदर हम 1 कटोरी बेसन डालेंगे, 4 चम्मच कॉर्नफ्लावर। आप चाहे तो यहाँ पर चावल के आटा भी डाल सकते हैं। चावल के आटे से या कॉर्नफ्लावर से बहुत क्रिस्पी बनता है पकौड़े। 1 चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, आधा चम्मच अजवाइन डाला इसमें, आधा चम्मच गरम मसाले डाला है। अब लेंगे हम आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर हम लेंगे हरा धनिया पत्ता, स्वाद अनुसार नमक। और चलिए इन सारे चीज़ों को मिला लेते हैं अच्छे से। यहाँ पर मैंने सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर हम थोड़े थोड़े पानी डाल के पेस्ट बनाएंगे। एकदम से हम पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। यहाँ पर हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मैं हल्दी पाउडर भूल गई थी, इसलिए मैं अब डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। और मिक्सर की मदद से हम अच्छे से फेंटेंगे। इसे 5 मिनट तक हम फेंटेंगे ताकि हमारा फूला फूला पकौड़ी बने, इसीलिए हम 5 मिनट तक फेंट लेंगे।
यहाँ पर हम कंसिस्टेंसी ना तो पतला रखना है और ना ही मोटा। और यहाँ पर मैं 2 चम्मच गर्म ऑयल डाला है, इसे बहुत क्रिस्पी बनता है पकौड़े, इसीलिए ऑयल ज़रूर डालें। और यहाँ पर मेरा बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो गया है पेस्ट। अब चलिए आलू पकौड़े को हम फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए कढ़ाई रख दिया है गैस पर, इसमें ऑयल डाल दिया था पहले से ही और ऑयल गर्म हो गया है। और इसमें हम फ्राई करेंगे जो पेस्ट बनाए हैं बेसन का, उसमें आलू को हम डिप करके इसमें फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पर देखिए एक तरफ हो गया है, मैं पलट लूँगी। आप देख सकते हैं कितना अच्छा फूला फूला एकदम बिल्कुल पूड़ी के जैसे लग रहा है। और यहाँ पर मैंने फ्राई कर लिया है अच्छे से और इसे में निकाल है। आप देख सकते हैं इसका। यहाँ पर देखिए मैंने प्लेट में अखबार बिछा दिया है ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो आराम से निकल जाएगा। वैसे ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑयल इसमें एब्जॉर्ब नहीं करता है, बहुत कम एब्जॉर्ब करता है। और ये क्रिस्पी इतना बनता है फ्रेंड्स, आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। और यहाँ पर देखिए मैंने सारे पकौड़े बनाकर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हैं। और चलिए इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने एक प्लेट में गर्मा गर्म सर्व किया है, इसके साथ हरा धनिया चटनी बनाया है और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ, इसके अंदर का टेक्सचर देखिए। और फ्रेंड्स ये रेसिपी कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।